हेलो स्टूडेंट्स, welcome. ये लेक्चर नंबर हमारा 14 है। इस लेक्चर में हम लोग एनर्जी के बारे में ही बात करेंगे और ये कंटिन्यूएशन में पार्ट फोर है, यानी कि एनर्जी का मैं पहले तीन लेक्चर लेके आ चुका हूँ, उसमें पंद्रह फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव लगभग पैंतालीस क्वेश्चन छियालीस क्वेश्चन कर चुका हूँ और फिर से ये पार्ट नंबर फोर है जिसमें हम पंद्रह क्वेश्चन का सेट लेके आए हैं। तो आइए हम लोग बिना लेट किए हुए चलते हैं और आप लोगों को अगर क्वेश्चन और ये सीरीज अच्छा लग रहा है तो आप इसको लाइक और सब्सक्राइब भी करते चलिए, ठीक है। तो आइए अब हम लोग वन बाई वन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि अब जाहिर सी बात है मैं ये डिटेल में ही बस समझाते चलता हूँ। तो क्वेश्चन आज का है कि पाँच मीटर की गतिशील बाईस के जी की वजन वाली वस्तु की गतिज ऊर्जा कितनी होगी। तो इसमें आपको एक फार्मूला बस याद रखना है, इस फार्मूला का नाम है हाफ एम we square. गतिज ऊर्जा जो होता है वो हाफ एम we square के बराबर होता है दोस्तों। तो हाफ का मतलब वन बाई टू, एम का मतलब क्वेश्चन में गिवन है बाईस और गति दिया हुआ है पाँच मीटर पर सेकेंड। तो ये यूनिट रखने का ज़रूरत नहीं है, आपको ध्यान रखना है कि यूनिट भी का जो हमेशा लेना वो मीटर पर सेकेंड में ही लेना है, क्योंकि जूल जो ऐसा यूनिट डिफाइन होता है वो मीटर में डिफाइन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे एलेवन टाइम्स में कट जाएगा, ठीक है, और ये फाइव एक बार और आएगा, तो यानी कि eleven into twenty five, eleven into क्या ट्वेंटी फाइव। तो मैथमेटिक्स में आप जानते होंगे कि दो सात पाँच बीच में दोनों को रख दीजिए, यानी कि दो सात पाँच जूल इसका क्या हो गया, आंसर हो गया। इसी पे मैं एक और क्वेश्चन देता हूँ कि सपोज that आपका भी जो देता ना वो देता, हम्म, अगर भी जो देता है ना वो अठारह बटा पाँच किलोमीटर पर आवर पूछता है ना। इसी क्वेश्चन का मॉडिफाई वर्जन आया ही होगा एग्जाम में, ये फिक्स है कि आया होगा, बस टीचर जो इस बार क्वेश्चन लोगों ने सेट किया था इसी तरह से सेट किया था। तो अगर भी अठारह किलोमीटर पर आवर होता तो सबसे पहले भी को हमको मीटर पर सेकंड में बदलना पड़ता, सॉरी भी अठारह नहीं नब्बे हम दे देते हैं, ठीक है, भी हम लोग नब्बे दे देते हैं। तो भी अगर नब्बे देते हैं तो हमको ये मीटर पर सेकंड में बदलना पड़ेगा, तो नब्बे इंटू नब्बे बाई फाइव इंटू पाँच बटा अठारह, तो अठारह पचे नब्बे और पाँच से पाँच कट जाता है, यानी कि तब हम भी फाइव किलोमीटर लेते हैं। आंसर तो सेम ही रहता, लेकिन ये भी, भी जो मीटर पर सेकंड में दिया था उसको उन्होंने किलोमीटर पर सेकंड में भी दे सकते थे। जब वो किलोमीटर पर सेकंड में देते तो मान लीजिए नब्बे बाई फाइव दे देते, तो नब्बे बाई फाइव दे देते तो आपको इस तरह से क्या करना पड़ता, सोल्व करना पड़ता, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है। तो फर्दर आगे अगर हम चलते हैं तो यूनिट का सबसे बड़ा ध्यान रखना आपके एग्जाम में। नेक्स्ट है कि गिरते हुए नारियल में कौन सी ऊर्जा होगी, तो इसमें बहुत कुछ बताने का नहीं है। गिरते हुए नारियल में जाहिर सी बात है नाभिकीय ऊर्जा तो नहीं होगी, है ना, और ध्वनि ऊर्जा भी नहीं होगी, रासायनिक ऊर्जा भी नहीं होगी, तो ऊर्जा आखिर होगी कौन सी? तो ऊर्जा जो होगी दोस्तों वो होगी गतिज ऊर्जा। गिरते हुए नारियल में कौन सी ऊर्जा होगी? गतिज ऊर्जा होगी, है ना। गिरते हुए नारियल में कौन सी ऊर्जा होगी? गतिज ऊर्जा। अगर क्वेश्चन में स्थितिज और गतिज दोनों दिया हुआ रहता तो हम लोग फिर वो कंसीडर करते। क्वेश्चन में अगर स्थितिज और गतिज एक साथ दिया हुआ रहता तो हम लोग वो कंसीडर करते।
तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ गतिज ऊर्जा दिया हुआ, इसलिए इसका आंसर क्या होगा, गतिज ऊर्जा होगा। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। अब ये क्या कह रहा है कि ग्यारह के जी की एक वस्तु को भूमि से पाँच मीटर की ऊंचाई पे हो, है ना, तो इसमें निहित ऊर्जा ज्ञात कीजिए। तो ये फिर से वही एम जी एच वाला क्वेश्चन आ गया कि एक वस्तु जो है वो ज़मीन से कितना मीटर ऊपर है, ग्यारह मीटर ऊपर है। तो हाइट के कारण जो ऊंचा ऊपर ऊर्जा होता है वो वो होता है ENERGY इज इक्वल टू, यानी पोटेंशियल ENERGY इसको एक्चुअली बोलते हैं स्थितिज ऊर्जा, एम जी एच। तो एम का वैल्यू यहाँ पे उन्होंने क्या दे रखा है, ग्यारह, जी का वैल्यू क्या दे रखा है नाइन पॉइंट एट, और एच का वैल्यू क्या दे रखा है फाइव। तो जब इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए यहाँ से हटाएंगे तो दस बार में कट जाएगा, पाँच से दो बार में कट जाएगा, दो से उनचास बार में कटेगा। तो ये जब आप जोड़ दीजिएगा तो नौ, नौ चार तेरह और चार एक पाँच, है ना। तो इस तरह से आपका क्या हो जाएगा, ये नौ तो रहेगा ही रहेगा, उनचास इंटू ग्यारह करते हैं ना, तो उनचास इंटू ग्यारह का मतलब बीच में यही रहता है नौ चार तेरह चार एक पाँच, तो फाइव थर्टी नाइन आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर, ठीक है। तो ये आपका ध्यान रखना है, इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, ए हो जाएगा। तो एम जी एच लगा देना था, इसमें बहुत ही आसान सा ये क्वेश्चन था। आगे क्वेश्चन है, कह रहा है कि चौदह के जी की एक वस्तु जब भूमि से पाँच मीटर ऊंचाई पे हो तो इसमें निहित ऊर्जा कितना हो गया। तो सेम ही क्वेश्चन है ये वाला और ये वाला, दोनों सेम ही क्वेश्चन है, बस एग्जामिनर ने क्या किया, डाटा बदल दिया। ये क्वेश्चन और ये क्वेश्चन दोनों सेम है। यहाँ भी ग्यारह के जगह चौदह कर दिया, ऊंचाई तो सेम ही दिया हुआ, तो अगर जो मल्टीप्लाई होगा वो फोर्टीन से मल्टीप्लाई होगा। तो देखिए एक है ग्यारह दस को आया हुआ क्वेश्चन है और सेम ही पंद्रह दस चार दिन बाद यही क्वेश्चन आया है, बस उसमें थोड़ा सा चेंज हो गया। तो इसका आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए, इसका आंसर आप लोग दोस्तों कमेंट में लिख के बताइए कि क्या होगा, ठीक है। फर्दर आगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब ये एक अच्छा क्वेश्चन है और जो बच्चा अगर कंसेप्ट के साथ एग्जाम में जाएगा तो डी लगा के आ जाएगा, उसको कुछ करने का ज़रूरत ही नहीं, क्योंकि ऊर्जा निकालने की बात का है और ऊर्जा का यहाँ पे एक ही यूनिट है वो जूल। तो यहाँ पे सब आंसर सेम ही है तो उसको बनाने का ज़रूरत नहीं है, पंद्रह सौ लगा के आ जाएगा अगर उसको बस यूनिट याद है। एक नज़र में दिखा क्या चाहिए हमको, सारा आंसर तो सेम ही दिख रहा है, तो ऊर्जा का आंसर लगाना है, तो ऊर्जा का आंसर क्या होता है, जूल होता है। ऊर्जा का आंसर क्या होता है, जूल, तो हम जूल आंसर क्या करेंगे, लगा देंगे, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। ये बात आपको क्या करना है, ध्यान रखना है कि ऊर्जा का जूल हम क्या करेंगे, लगा देंगे। फर्दर आगे अगर हम लोग बात करें तो देखिए हम लोग अब यहाँ पे क्या देखते हैं, समझिए इसको बनाएंगे कैसे। तो यहाँ पे पंद्रह के जी का वस्तु दस मीटर ऊंचा ऊपर में है, तो पोटेंशियल ENERGY निकालना पड़ेगा। तो पोटेंशियल ENERGY क्या होता है दोस्तों, एम जी और एच। तो एम का वैल्यू क्या है पंद्रह, जी का वैल्यू क्या दे रखा है उन्होंने दस, और एच का वैल्यू भी दस लेना है, यानी कि पंद्रह पे डबल जीरो, और यूनिट क्या होगा जूल। तो ये बिना बनाए हुए आंसर आपको लगाने वाला था और इतना आपको एग्जाम में करना पड़ेगा, क्योंकि जो railway का एग्जाम होता है वो बहुत ही क्विक आपको आंसर लगा के चलना पड़ेगा। टाइम मैनेजमेंट भी इसमें बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी रहता है। अगर टाइम मैनेजमेंट गड़बड़ होगा तो फिर एग्जाम में आपको आंसर करने में थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो आइए फिर इसमें अब हम लोग आगे बात करते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है कि किसी वस्तु की गतिज ऊर्जा 120 जूल है तो इसका द्रव्यमान 15 के जी है, तो वेग ज्ञात करिए। अब देखिए ये भी उसी तरह का क्वेश्चन हो गया सिमिलर जब भी जो हम क्वेश्चन अभी बात कर रहे थे कि अगर आपको कंसेप्ट रहेगा तो आप बिना आंसर बनाए हुए आप आंसर करके आ जाइएगा। कैसे? तो वेग ज्ञात करना है और वेग का यूनिट होता है मीटर पर सेकेंड या मीटर पे सेकेंड माइनस वन, तो सब इसी फॉर्मेट में दिया हुआ है, तो मीटर सेकेंड माइनस वन यानी इसका आंसर बी होगा, है ना। बताइए कितना आसान सा क्वेश्चन आ रहा था, यानी कि बस आपके डेप्थ कंसेप्ट को एग्जाम में इस बार चेक किया गया है कि आप कितना कंसेप्ट लेके आए हैं, रट क्या है या कंसेप्ट लेके आ गए हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही एक अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए इसमें क्या होगा, आइए हम लोग बात करते हैं। तो काइनेटिक ENERGY गिवन है, गतिज ऊर्जा, तो ये हाफ एम we square के बराबर होगा, तो इधर रखेंगे 120, वन बाई टू, मास का वैल्यू उन्होंने दे रखा है पंद्रह, है ना, is equal to क्या, इंटू we square, तो पंद्रह से यहाँ कितना बार में कट जाएगा बताइए, तो आठ बार में कट जाएगा, पंद्रह आठ एक सौ बीस होता है, यानी कि we square बराबर आठ इंटू दो यानी कि सोलह we square, तो वी का वैल्यू क्या हो जाएगा चार। तो इस तरह से ये आंसर हो गया, ठीक है। तो आपको ये क्वेश्चन बनाने का एग्जाम में ज़रूरत ही नहीं था फ्रेंड्स, है ना। अगर आप, आप बस आपको यूनिट पता होता आंसर करके आ जाते हैं। और इस तरह का अभी तक मैं दो क्वेश्चंस आपको दिखा चुका हूँ आज के लेक्चर में, ऐसे बहुत ही क्वेश्चंस एग्जाम में आए थे। अब आगे कह रहा है कि पंद्रह के जी की एक द्रव्यमान की एक वस्तु आठ मीटर पर सेकंड से एक समान वेग से गति कर रही है, तो उसकी गतिज ऊर्जा निकालना है। तो जाहिर सी बात है इसमें निकालना पड़ेगा क्योंकि सारा ऑप्शन आसपास है, जूल में तीन ऑप्शन है देखिए। तो काइनेटिक ENERGY हाफ, एम का वैल्यू कितना है पंद्रह, और we square का मतलब आठ इंटू आठ, और यूनिट हमेशा आपको देखते रहना है कि यूनिट मीटर पर सेकेंड हो। जब किलोमीटर पर आवर में अगर गलती से दे दे, गलती से नहीं देगा कि गलती से वो नहीं देगा, वो जानबूझ के देगा और बच्चा उसमें गलती करेगा। तो ये बात आपको क्या करनी है, ध्यान रखनी है। तो इसको जब सोल्व कीजिएगा तो क्या होगा दोस्तों, आठ दूना सोलह, तो पंद्रह दूना तीस इंटू आठ, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया बताइए, तो गतिज ऊर्जा निकालना हाफ एम we square, ठीक है। तो दो से सॉरी ये चार बार में कटेगा, तो पंद्रह चौका साठ इंटू आठ, तो एट सिक्स जा फोर्टी एट जूल आपका क्या होगा, आंसर होगा। तो ये भी एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आप ये भी क्वेश्चन है ग्यारह के जी की एक वस्तु भूमि से दस मीटर की ऊंचाई पे, तो इसमें एम जी एच लगा देते हैं, इसमें सोचने का ज़रूरत ही नहीं है हमको। तो इलेवन इंटू जी का वैल्यू कितना है नाइन पॉइंट एट, और एच का वैल्यू कितना है सिक्स आपको लेना है, ठीक है। तो इसको इलेवन इंटू कितना होगा, तो पहले इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो आठ छक अड़तालीस, नौ छक चौवन, और आठ छक अड़तालीस का हुआ आठ, है ना, नौ छक चौवन और पाँच, फिफ्टी नाइन पॉइंट आठ। अब इसमें फिफ्टी नाइन पॉइंट आठ जोड़ देंगे क्योंकि इलेवन से मल्टीप्लाई करना है, तो आठ पॉइंट आठ एक ही ऑप्शन दिख रहा है, तो ये आंसर हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो ये आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो आंसर इसका क्या होगा, ये मल्टीप्लिकेशन आप देख लीजिएगा, मल्टीप्लिकेशन थोड़ा सा गलत हो रहा है तो आप मल्टीप्लिकेशन एक बार देख लीजिएगा करके, लेकिन आंसर क्या आएगा, यही आएगा क्योंकि पॉइंट लास्ट में एक ही आ रहा है। फर्दर आगे अगर हम लोग बात करें कह रहा है एक बंदूक से चली गई लक्ष्य के भीतर गहराई तक चली जाती है क्योंकि इसमें तो बंदूक में क्या होती है, गतिज ऊर्जा होती है, ठीक है, बंदूक में क्या होती है, गति गतिज ऊर्जा हो जाती है, तो गतिज ऊर्जा होती है तो इसीलिए उसमें क्या होती है, चली जाती है। अब देखिए इसमें होता क्या है, गहराई तक चली जाती है, कैसे समझिए। ये क्वेश्चन एक इसी पैटर्न पे एक और एग्जाम में क्वेश्चन आया था, तो बच्चों को थोड़ा कन्फ्यूजन हो जाता है कि ऐसा कैसे होता है। तो यहाँ से ट्रिगर कुछ दबाने वाला होता है और देखिए ये पीछे कितना बड़ा इसका बेस है, है ना, एरिया इसका क्या है, बड़ा है, और जो बुलेट होता है ना उसका आगे में एरिया बहुत ही छोटा होता है, तो जितना कम एरिया रहेगा ना उतना काटी को आप देखें, काटी को कील को दीवार में लगाते हैं तो कम, देखिए pressure is equal to force by area, तो एरिया जितना ही कम रहेगा ना उतना ही ज़्यादा प्रेशर एग्जर्ट होगा, और जितना ज़्यादा प्रेशर एग्जर्ट होगा उतना ज़्यादा वो क्या करेगा, हार्मफुल क्रिएट करेगा। तो ये बात आप ध्यान रखिएगा कि देखिए गोली चलती है तो गतिज ऊर्जा बंदूक में भी होती है और गतिज ऊर्जा क्या होती है, गोली में होती है। गोली में जो गतिज ऊर्जा होती है वो आगे की ओर होती है और बंदूक में जो गतिज ऊर्जा होती है वो पीछे की ओर होती है। पहला पॉइंट क्लियर है। और दूसरा पॉइंट ये भी याद रखना है कि बंदूक में जो गतिज ऊर्जा होती है गोली से ज़्यादा होती है, लेकिन बंदूक उतना ज़्यादा हार्म इसलिए नहीं करती है क्योंकि उसका बेस जो होता है ना पीछे में बहुत बड़ा रखा जाता है, है ना, पीछे में बहुत बड़ा रखा जाता है और कहीं पे सपोर्ट लेके उसको चलाया जाता है, ठीक है। तो एरिया बड़ा होने के कारण उसका इफेक्ट कम जाता है, लेकिन गोली का क्या होता है, आगे का पॉइंट क्या होता है, बहुत ही पॉइंटेड होता है, तो एरिया छोटा होने की वजह से उसका इफेक्ट क्या होता है, ज़्यादा होता है। तो ये पॉइंट आप ध्यान रखिएगा। तो गहराई तक क्यों चली जाती है, तो उसमें गतिज ऊर्जा होती है, इसकी वजह से गहराई तक चली जाती है, और इस पर बेस्ड ये इतना इसमें कंसेप्ट था जिसका हम आगे यूज करेंगे। तो आइए आगे देखते हैं। कह रहा है कि टरबाइन द्वारा बहता पानी और हवा का प्रयोग परिवर्तन के लिए किया जाता है, तो इसे विद्युत बनाते हैं। तो उसमें आखिर ये बहता पानी में कौन सा ऊर्जा होता है, गतिज ऊर्जा। तो ये ऑप्शन नंबर सी में हमको दिख रहा है कि गतिज ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन होता है, तो ऑप्शन नंबर सी क्या होगा, सही होगा। जब कभी भी कहीं भी बहता हुआ पानी या किसी और चीज़ के बारे में, जब कभी मतलब फ्लो के बारे में बात हो, तो आपको समझ जाना है कि जो है गतिज ऊर्जा के बारे में बात हो रही है। किसके बारे में बात हो रही है दोस्तों, गतिज ऊर्जा के बारे में बात हो रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। आप देखिए क्या कह रहा है कि पाँच किलोलीटर द्रव्यमान, पाँच किलोग्राम द्रव्यमान का एक घन, अच्छा एक चिकनी सतह पर इतना बड़ा सा चल रहा हुआ इतना किलोमीटर अन्य वस्तु से टकराता है। अच्छा मान लीजिए कि कोई एक वस्तु है जिसका मास कितना है, पॉइंट फाइव के जी, ये कितना से चल रहा है, तो ये जो चल रहा है दो मीटर पर सेकंड से चल रहा है, और वह एक एक के जी के अन्य वस्तु से टकरा जाता है। तो एक एक वस्तु जो है ये अभी क्या है, रेस्ट में है, और इससे वो क्या कर गया, टक्कर खा गया, टक्कर खा गया तो ठीक है, इसका मास कितना, एक के जी है। अब कह रहा है कि एक के जी वस्तु से वह एक अन्य एक के जी वस्तु से टकरा जाता है, तो इसका कोई मोशन नहीं दिया हो तो मतलब कि ये रेस्ट में है, और वह दोनों एकल वस्तु के रूप में। अब ये दोनों टक्कर खाने के बाद दोनों एक बड़ा सा वस्तु बन जाता है और इसका मास दोनों एक में बन जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, वन पॉइंट फाइव के जी हो जाएगा।
तो आगे बढ़ता, आगे बढ़ने लगता है तो इसमें कुछ ना कुछ भी होगा, है ना। वेलोसिटी we one we to बोलते हैं, यहाँ पे भी ही रखते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ऊर्जा का क्षति क्या हुआ? ऊर्जा का क्षति का मतलब आप पहले कितना ऊर्जा था और बाद में कितना ऊर्जा था, ये आपको निकालना है। तो क्वेश्चन आप समझ गए होंगे। तो देखिए सबसे पहले ये भी निकालना पड़ेगा। तो भी निकालने के लिए दोस्तों एक संवेग संरक्षण का नियम हम लोग उपयोग करेंगे। P बराबर एम भी होता है, तो एम वन वी वन, ठीक है, plus M two V two is equal to क्या होता है, M one U one plus M two U two, यानी कि प्रारंभिक अंतिम संवेग प्रारंभिक संवेग के बराबर होता है। ये आपको याद रखना है। यानी कि P बराबर जो एम वी का फॉर्मूला होता है, तो जितना स्टार्टिंग का एम भी होगा, एम इंटू we संवेग, वो बाद का भी संवेग होता है। ये संवेग संरक्षण का सिद्धांत कहलाता है। तो आइए हम लोग इस पर सॉल्व करते हैं। तो जब हम लोग इस पर सॉल्व करते हैं तो देखिए पहले हम इरेज कर लेते हैं थोड़ा, ये क्वेश्चन समझना पड़ेगा आपको अच्छे से, पूरा ही हटा लेते हैं। तो हम लोग देखें कि एक वस्तु है पॉइंट फाइव के जी का, ये कितना से चल रही है, दो मीटर पर सेकंड से। एक वस्तु है एक के जी का, ये क्या है, रेस्ट में है, और दोनों टक्कर खा गई और वन पॉइंट फाइव के जी बना ली, और इसका भी पहले हमको निकालना पड़ेगा। तो भी निकालते हैं तो क्या होगा, point five into two M V plus एक इंटू ज़ीरो, ये तो रेस्ट था, बराबर one point five into V, ठीक है। मास इंटू वेग, मास द्रव्यमान इंटू वेग, द्रव्यमान इंटू वेग इज इक्वल टू फाइनल द्रव्यमान इंटू वेग। जब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, पाँच दूना दस का मतलब एक हो जाएगा, one point zero is equal to one point five V. तो भी का मतलब क्या हो जाएगा, एक बटा एक दशमलव पाँच, तो ये जीरो चला जाएगा, यानी कि भी जो आ गया दो बटा तीन। फाइनल भी क्या हो गया, दो बटा तीन। तो अब पहले काइनेटिक ENERGY वन निकाल लेते हैं, तो एक बटा दो इंटू मास का मतलब कितना, पॉइंट पाँच, और भी स्क्वायर का मतलब कितना, दो इंटू दो, क्योंकि पहले तो बस यही चल रहा था ना पहला वाला। तो यहाँ से जब सोल्व करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, दस, तो पाँच से दो बार में दस, दो से दो, दो से दो, यानी कि इसके पास जो पहले ENERGY था एक जूल था। अब काइनेटिक ENERGY टू यानी कि फाइनल भी इसको लिख सकते हैं, फाइनल कितना हो गया तो हाफ, मास अब कितना हो गया वन पॉइंट फाइव हो गया, क्योंकि दोनों आपस में मिल गया है, और भी स्क्वायर कितना हो गया अब दोस्तों, दो बटा तीन इंटू दो बटा तीन हो चुका है। तो यहाँ से हटाएंगे तो नीचे में क्या आ जाएगा दस, तो पाँच दिया पंद्रह, पाँच दूना दस, है ना, तीन से तीन कट जाएगा, और दो से दो और दो से दो कट गया, तो यानी कि ऊपर में एक बचा, यानी कि काइनेटिक ENERGY, काइनेटिक ENERGY जो वन हमारे पास आया है ना, वो कितना आया एक, और काइनेटिक ENERGY फाइनल जो हमारे पास आया वो आया एक बटा तीन। तो ऊर्जा में कितना क्षति हुआ? तो पहले एक था, है ना, अब कितना हो गया? एक बटा तीन। तो क्षति कितना हुआ? तो क्षति पहले एक था, अब हो गया एक बटा तीन। तो यानी कि जब तीन एलसीएम लेंगे तो ऊपर में आएगा तीन माइनस एक, यानी कि दो बटा तीन। और जब इसको सोल्व कीजिएगा तो दशमलव छः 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 इस तरह से आएगा, यानी कि जीरो दशमलव छः सात जूल का क्या हुआ? क्षति हुआ। ये बात आपको याद रखना है। तो ये क्वेश्चन बहुत ही एक अच्छा क्वेश्चन है, इसको आप एक दो बार देखिए और समझिए। और फिर से ये क्वेश्चन जो है आपके सिलेक्शन करवाने वाला क्वेश्चन है। तो हम इसको हटाते हैं अब, यानी कि पॉइंट सिक्स सेवन जूल। तो हमारा आंसर कौन सा होगा? आंसर जो होगा ये point six seven joule answer होगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस आपको समझना था। तो ये बहुत ही डेप्थ क्वेश्चंस था, इतना डेप्थ आपको सोचने में थोड़ा आप थ्योरी भी आपको पढ़ना पड़ेगा। तो अगर आप थ्योरी में अगर थोड़ा कमज़ोर हैं तो हमारा थ्योरी का भी लेक्चर आएगा, उसका मैं लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या फिर कमेंट सेक्शन में पिन कर देंगे, ठीक है। तो आज इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब देखिए, कह रहा है किसी बंदूक से बुल, बुलेट दागे जाने पर बुलेट की गतिज ऊर्जा, ठीक है, तो यानी बंदूक से तुलना करना है। तो देखिए अभी हम कुछ देर पहले बताए थे कि ये बंदूक जो होता है तो ये बुलेट यहाँ से निकलता है, तो ये आप समझिए कि जो बंदूक की बुलेट गतिज ऊर्जा होती है ना, बुलेट से ज़्यादा होती है, ये आपको याद रखना है। फिर भी ये हानि इसलिए नहीं क्रिएट करती क्योंकि इसका पीछे एरिया बड़ा होता है, तो एरिया बड़ा होने की वजह से प्रेशर क्या होता है, कम हो जाता है। तो ऊर्जा बंदूक की तुलना में आ, आ, बुलेट की गतिज ऊर्जा है ना, बंदूक की तुलना में अधिक होती है। आपका आंसर नंबर सी होगा। वो बुलेट की जो गतिज ऊर्जा होगी, ठीक है, नहीं नहीं ये नहीं होगा, बुलेट की गतिज ऊर्जा ना कंपेयर कर रहा है, तो इसमें देखिए क्या होगा, फिर से बात कीजिए, बंदूक का अलग हो गया है ना, सॉरी मैं मिट गया, तो आप तो समझ ही गए होंगे। फिर से हम ऐसे इसको बना देते हैं। तो हमको क्या बोला, बंदूक का अधिक होता है और कम, तो अब कह रहा है दाने पर बुलेट की गतिज ऊर्जा, तो बुलेट की गतिज ऊर्जा बंदूक की तुलना में क्या होगी, कम होगी, तो बंदूक की तुलना में कम, ये आंसर ए होगा, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखना है कि बुलेट की जो गतिज ऊर्जा होती है बंदूक की तुलना में कम होती है। अब आपसे पूछे तो हानि ज़्यादा क्यों क्रिएट करता है बुलेट, तो एरिया की वजह से हानि ज़्यादा क्रिएट करता है। फर्दर ये एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, ये तीन बार आया है, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, है ना, क्योंकि आप ऐसा सोचिएगा कि ये क्या हो गया। देखिए अभी तक हम आप पढ़ रहे थे कि यांत्रिक जो ऊर्जा होगा दोस्तों वो होगा गतिज ऊर्जा प्लस स्थितिज ऊर्जा का समेशन होगा। ये दोनों को सम करेंगे तो क्या मिलेगा, यांत्रिक ऊर्जा। तो आप जाहिर सी बात है कि यांत्रिक ऊर्जा में इधर अगर गतिज ऊर्जा को घटा देंगे तो ये सिर्फ इधर क्या बच जाएगा, स्थितिज ऊर्जा। तो इसका आंसर क्या था, स्थितिज ऊर्जा। और ये एक बहुत अच्छा क्वेश्चन था, इसलिए देखिए इसको कितना बार पूछा है, है ना। तो ये एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। अब हम लोग आज के अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी वस्तु की गतिज ऊर्जा और स्थिति ऊर्जा के योग को क्या बोलते हैं? तो अभी अभी हम लोग बात करें, यांत्रिक ऊर्जा बोलते हैं। दोनों को सम करेंगे, दोनों को ऊर्जा को क्या होगा, या-, यांत्रिक ऊर्जा बोलेंगे। नेक्स्ट है, लास्ट क्वेश्चन है आज का, किसी वस्तु की गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का योग क्या कहलाता है? तो यांत्रिक ऊर्जा कहलाता है। तो आज के लेक्चर में हम लोग चार पांच क्वेश्चन बहुत ही अच्छा देखें। तो इस तरह से ये लेक्चर हमारा आज का समाप्त होता है। ये लेक्चर नंबर हम हमारा क्या था, 14 था, जैसे कि आपको पता है 14, और ये लेक्चर का जो है पार्ट नंबर 4 था, लेक्चर के हम लेक्चर के स्टार्टिंग में बताए होंगे। तो अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लग रहा है तो फिर से मैं वही आपसे उम्मीद कर, करता हूँ कि आप सबको बताएंगे और शेयर भी करते चलेंगे, ताकि और लोगों को भी फ़ायदा हो और हमारा भी कुछ बेनिफिट हो। तो इस तरह से हम आपको फिर से एक नया लेक्चर लेके आएंगे, लेक्चर नंबर 15। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू फॉर वॉचिंग।